इस वीडियो में हम Example 7 डिस्कस करेंगे रेखाएं और कोण चैप्टर से। तो इसमें हमें x और y की वैल्यू फाइंड करनी है। इस फिगर में हमारे पास ये फिगर गिवन है, यहाँ पे ये 30 डिग्री है, ये 40 डिग्री है और ये 90 डिग्री है। और यहां से जो भी इंफॉर्मेशन गिवन है उसकी मदद से x और y फाइंड करना है। तो माय डियर, मैं आपको क्विकली जो दो इंपॉर्टेंट रूल इसमें अप्लाई होंगे वो मैं बता देता हूं। पहला ये कि एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है, यानी तीनों को मिलाएंगे तो 180 डिग्री है। दूसरा ये है कि जो एक एक्सटर्नल एंगल होता है जिसको बहिष्कोण कहते हैं, तो ये जो होता है इन दोनों के प्लस के इक्वल होता है। तो मान लो कि ये है 30 और ये है 40, तो ये हो जाता है 70। ये दोनों रूल्स इसमें अप्लाई होंगे। तो अब शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए यहां पे आप देख सकते हैं, अगर हम लें Q T R triangle, okay, triangle Q T R में यहां पे आप देखें तो इन तीनों को प्लस करके 180 आता है, यानी 40 डिग्री प्लस 90 डिग्री प्लस एक्स, ये 180 डिग्री है। क्यों है? क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है। आप ये पूरा लिखना, ठीक है। यहां से ये 130 हो गया और x की वैल्यू फाइंड हो जाएगी, जो कि ये आ जाएगी 50 डिग्री। अंडरस्टैंड? बहुत सिंपल है। ये ट्रायंगल देखो, इसमें ये गिवन है, ये गिवन है, बस ये निकालना है, तो इससे आ, आ गया ये। अब दूसरी प्रॉपर्टी यहां पे देखो, हमने y निकालना है। Y कैसे निकलेगा देखो, देखो y के लिए हम ट्रायंगल नहीं लगा सकते, क्योंकि अगर हम ये ट्रायंगल की बात करें तो ये वैल्यू हमें पता नहीं है, ये तो है पता पर ये नहीं है पता, तो हम ये ट्रायंगल नहीं अप्लाई करेंगे। लेकिन एक चीज देखो आप, ट्रायंगल पी एस आर में, पी एस आर वाले ट्रायंगल में देखो, इसमें ये एक्सटीरियर है, ये बहिष्कोण है, और ये किन के बराबर होता है? उसके सामने की जो दो अंतःकोण है उनके योग के बराबर होता है, जो मैं ये प्रॉपर्टी की बात कर रहा था, ठीक है। यानी ये बहिष्कोण है तो ये मैं इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूं, तो ये कोण इनकी योग के बराबर होगा, और यहां पे आप x की वैल्यू पुट कर देंगे जो कि 50 है, तो ये आ जाएगा 80 डिग्री, और ये हमारा आंसर आ गया है। मैं उम्मीद करता हूं आपको अच्छे समझ आया होगा। कोई भी डाउट हो कोई कमेंट बॉक्स में पूछना, और मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.